अशोक भैया? आलू की सब्जी है। आपकी पति से पटती हैं, पत्नी से पटती हैं, सास से पटती हैं, बहू से पटती हैं, दोस्त से पटती हैं, साधु महात्माओं से पटती हैं, भगवान से पटती हैं। तो आप कौन सी सब्जी हैं? आप आलू की सब्जी हैं। और आपकी किसी से भी नहीं पटती हैं, न पति से, न पत्नी से, न सास से, न बहू से, न मित्र से, न साधु से। और यहां जब आपकी नहीं पटती तो वहां पटेगी क्या? आपकी भगवान से भी नहीं पटेगी फिर। अवजानन्ति मां मूढ़ा मानुषीं तनुमाश्रितम परम भावमजानन्तो मम भूत महेश्वरम। आपकी भगवान के साथ भी नहीं पटेगी नारायण। कहां पटी? दुर्योधन के कहां पटी? हा? नहीं पटी। वो घनीभूत अहंकार का प्रतीक मूर्तिमान दुर्योधन, वहां बहुत गहरा अहंकार है, करेले की तरह, भगवान से नहीं पटी। आज इसलिए भगवान को भी दुख के साथ कहना पड़ा, अवजानंती माम मूढ़ा, मेरी अवज्ञा करते हैं लोग, मूढ़ लोग, अहंकारी मेरी अवज्ञा करते हैं, मेरे को नहीं समझते हैं। आप यहां पर जो आए ना प्रयाग, स्नान करोगे गंगा जी में, त्रिवेणी में स्नान करोगे, स्नान करके क्या करोगे? अरे कुछ नहीं है, जो करेला है ना <laughs> जो करेलापन है ना, करेलापन, उसको धोना है। गंगा स्नान किया, अपने करेलापन धो दिया। अब जो कड़वे थे ना वो थोड़े क्या हो गए? मीठे हो गए। आपने स्नान किया माने कड़वेपन को धो दिया और आप मीठे हो गए। हाँ हा हा हा। जब से आप प्रयाग में नहा करके आए तब से आप बहुत मीठे हो गए। और सब लोग बोलने लगे, ओहो हो बैरागराज जी, ओ बदल गए, आहा क्या स्वभाव बन गया, पहले की अपेक्षा ओहो बदलाव आ गया। मैं हूं कि नहीं इसे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन हमारे अंदर ये भाव है कि मैं हूं, कुछ हूं, मैं बुद्धिमान हूं, मैं बहुत सुंदर हूं, मैं बहुत अच्छा हूं। ये आपके अंदर जो कुछ होने का भाव है नारायण, यही तो अहंकार है।
और ये अहंकार हमारे भीतर का बहुत बड़ा कड़वापन। आप साधना करो, आप सत्संग करो, आप सुबह का ध्यान, यहाँ जितने भी लोग बैठे हैं सुबह सात से आठ बजे हम लोग ध्यान करते हैं और उस ध्यान का नाम है सोहम साधना। हम ध्यान करके अपने भीतर का कड़वापन दूर करते हैं, हम अपने आप को समझने की कोशिश करते हैं, हम अपने होने में जो प्रतिबंध, जो अज्ञान है उसको दूर करने का प्रयत्न करते हैं, हम होश में आने की कोशिश करते हैं। प्रैक्टिकल आत्मा वाले श्रोतव्यो मंतव्यो निदिध्यासितव्यः। यह आने का सर्वोच्च प्रयोजन ये है। यहां भोजन करना प्रयोजन नहीं है, भोजन तो हमेशा मिलता रहता है। यहां बहुत अच्छी सुविधा को पाना भी उद्देश्य नहीं है, क्योंकि इससे ज्यादा सुविधा में हम अपने घर में रहते हैं। आपको साधना करना है, अपने आप को जानने की कोशिश करना है, जप करना है, ध्यान करना है, प्राणायाम करना है, सत्संग का श्रवण करना है। सुबह जल्दी उठें, पांच बजे तक उठ जाना चाहिए आपको। ये जो भूमि पवित्र, ये आठ बजे तक नौ बजे तक बिस्तर में पड़े रहने की नहीं है। और आप यदि सूर्योदय के बाद भी बिस्तर में पड़े हैं तो आप प्रमाद कर रहे हैं, आपने जीवन को, इस अमूल्य समय को व्यर्थ गमा रहे हैं। तद्विद्धि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया उपदेक्षन्ति ते ज्ञानम ज्ञानिनस्तत्त्वदर्शिनः। भगवान ने पहली जो शर्त दी ना, वो शर्त है प्रणाम, और प्रणाम के बाद सेवा, सेवा के बाद परिप्रश्न है। ऐसे गीता जी में तो दूसरे नंबर पर तद्विधि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया, ये परिप्रश्न बीच में रखा है। लेकिन एक हमारे मीमांसा शास्त्र का एक सूत्र है, पाठक्रमात् अर्थक्रमो बलीयः। जहां पर पाठ का क्रम होता है उसकी अपेक्षा अर्थक्रम बलवान होता है। जैसे आप बोलते हैं भोजन कीजिए आइए, ऐसा बोलते हैं कि नहीं? भोजन कीजिए आइए आइए। यहाँ आपका बोलने का क्रम क्या है? भोजन कीजिए आइए, तो क्या पहले क्या होना चाहिए? आइए भोजन कीजिए। कहने वाले का तात्पर्य यही है, इसलिए भगवान यही कहना चाहते हैं, आप गुरु के सानिध्य में जाइए, आप गुरु को प्रणाम कीजिए, गुरु को स्वीकार कीजिए, और स्वीकार करने के बाद आप उनकी सेवा कीजिए। आपको ज्ञान को पाना है, ज्ञान को पाने का मूल्य चुकाना बहुत जरूरी है। बिना मूल्य चुकाए दुनिया में कुछ मिलता नहीं है। हम यदि फुकट पाना चाहते हैं तो उसका कोई मूल्य नहीं है, और दुनिया में आपको कोई चीज फुकट मिलती भी नहीं है। और ये फुकट खाने की आदत भी बहुत अच्छी नहीं है। ये फुकट खाने की आदत आदमी को कामचोर बना देती है, आदमी को भ्रष्ट बना देती है। अभी आप ये बड़े बड़े घोटाले, ये चोरी, बहुत सारी चीजें आपको जो दिखाई देती हैं, ये फुकट खाने की आदत है। हमारे अंदर एक ऐसा बोध होना चाहिए कि हम फुकट नहीं खाएंगे, बिना श्रम बिना मूल्य चुकाए जो पाने की भावना है वो चोरी है। आप ऑफिस में काम करते हैं, आप पूरा काम कीजिए और उसके बाद वेतन लीजिए आप। और जिस दिन आप ऑफिस में काम आपका नहीं हुआ तो आप सोचिए कि हम काम नहीं किए हैं, अब हम पैसे कैसे लें। ये बहुत गहरी बात है। आप गुरु के पास जाए तो उसका मूल्य चुकाए, आप मूल्य चुकाए, सेवा ही मूल्य है। बहुत बड़ी से बड़ी चीज भी हमें प्राप्त होने के बाद समझ में क्यों नहीं आती है? क्योंकि वो फुकट मिली हुई है, और फुकट मिले का कोई मूल्य नहीं होता। आप जो मूल्य चुकाते हो वही तो मूल्य है, उस वस्तु का कोई मूल्य नहीं होता है। आपको मैंने एक बहुत कीमती पुस्तक दे दी, हजार रुपए की पुस्तक है वो, बहुत मूल्यवान पुस्तक आपको यूं ऐसे प्रसाद के रूप में दे दी, आप क्या करोगे? संभावना तो यही है वो पुस्तक आपके घर तक नहीं पहुंचेगी क्योंकि फुकट मिली है। रास्ते में आपको कोई बोल दे ये पुस्तक हमको दे दो भाई, तो आप दे भी दे दोगे, वापस करो, ये देखो। रास्ते में आपकी कहीं पुस्तक गिर भी जाए तो आपको दुख भी नहीं होगा, क्योंकि आपको वो प्रसाद में फुकट मिली हुई है। आपके बच्चे ने कहा कि मम्मी पापा ये बहुत अच्छी पुस्तक है, दे दो, आप दे दोगे हाथ में, और बच्चा उसके ऊपर लिख देगा, वो पन्ने फाड़ देगा, आपको कोई दुख होगा? नहीं होगा, क्योंकि वो आपको बिना मूल्य प्रसाद के रूप में पुस्तक मिली है। और आप उस समय भी क्या सोचोगे? आप सोचोगे कि पुनः स्वामी जी के पास जाएंगे और वो दूसरी पुस्तक ले लेंगे, मांग लेंगे। हजार रुपए की पुस्तक थी, लेकिन वो फुकट मिली थी, उसका कोई मूल्य आपके लिए नहीं था। लेकिन मान लो वो पुस्तक अपने हजार रुपए दे के खरीदी है, आपने हजार रुपए देकर वो पुस्तक खरीदी है। अब मैं आपको पूछता हूं, रास्ते में कोई व्यक्ति आकर वो पुस्तक आपको मांगे तो आप दे दोगे? नहीं दोगे। क्यों? क्यों नहीं दोगे? आपको मालूम है हमने हजार रुपए चुकाए हैं। आप घर गए, आपके पोते ने, आपके बच्चे ने कहा ये मम्मी मेरे को पुस्तक दे दो, आप दोगे? नहीं दोगे। आपको लगेगा ये बच्चा पुस्तक फाड़ देगा, क्योंकि हमने कितना रुपए चुकाए, एक हजार रुपए चुकाए हैं। आपके लिए पुस्तक का मूल्य नहीं है, वो पुस्तक खरीदने के लिए जो आपने मूल्य चुकाया उस मूल्य का मूल्य है। बोलिए सच्चिदानंद भगवान की
जय हो।
आपने ज्ञान पाया, आपने ध्यान पाया, लेकिन उसका क्या मूल्य चुकाया, ये बात बहुत महत्वपूर्ण है। इसलिए भगवान ने कहा सेवा करो। गुरु को स्वीकार करने के बाद गुरु की सेवा, और वो सेवा का मूल्य चुकाने के बाद भगवान ने कहा फिर प्रश्न पूछो। परिप्रश्नेन अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा, दो स्टेज पहले पूरा करो और तीसरे स्टेज में प्रश्न है आत्मबोध के लिए। आप अब गुरु को पूछो, साधना के बारे में पूछो, गुरु आपको बता देंगे और आप आत्मबोध में प्रवेश कर जाओ। इतनी लंबी चौड़ी बातें मैंने आपको इसीलिए सुनाई। ये जो शिविर स्थापित किया, इस शिविर का एकमात्र उद्देश्य था नारायण संतों की सेवा। आपको लगेगा कि सेवा का और आत्मज्ञान का क्या संबंध है, क्योंकि हमें तो बहुत लंबे चौड़े ग्रंथों को पढ़ने का अभ्यास, बहुत बड़े बड़े ग्रंथों को देखने का अभ्यास, लेकिन बहुत गहरी बात है। आपकी जो सेवा है वो आत्मबोध के प्रति कारण है। ये भगवान ने बोला है, सेवा करो, सेवा करो। और वो सेवा अनेकों प्रकार की सेवा आपके पास जो उपलब्ध है, धन से सेवा, तन से सेवा, मन से सेवा। आपके पास पैसा है तो थोड़ा पैसे की सेवा करो, और पैसे नहीं है तो आप तन की सेवा करो। तन की सेवा मैंने थोड़ा झाड़ू लगाना, कम से कम कचरा नहीं करना भी सेवा है। आपने देखा कहीं कचरा गिरा पड़ा है, थोड़ा उठा करके डस्टबिन में डाल दिया, सेवा हो गई। आपने उठाया झाड़ू और लगा दिया, आपकी सेवा हो गई। आप परोसने लगे, आपकी सेवा हो गई। आपने दोनों पत्तल उठा दिए, आपकी सेवा हो गई। और ये कोई सामान्य चीज नहीं है, ये आपकी बहुत बड़ी साधना, आपका अंतःकरण निर्मल होगा।
आपका मन निर्मल होगा नारायण, और वो निर्मल मन मनसा एव इदम आप्तव्यम। आपका मन जब निर्मल होगा तो उस मन के द्वारा उस आप परमात्मा को जान सकते हैं। सूक्ष्मया सूक्ष्मदर्शी भी दृश्यते। हमारे उपनिषद में लिखा, आप देख सकते अपने आप को, आप देख सकते परमात्मा को। सूक्ष्मया सूक्ष्मदर्शी भी, आप अपने बुद्धि के द्वारा अपने आप को जान सकते हैं, लेकिन जानने के लिए आपकी बुद्धि कैसी होनी चाहिए? तो हमारे श्रुतियों ने कहा सूक्ष्मया सूक्ष्मदर्शी भी, आपकी बुद्धि बड़ी सूक्ष्म होना चाहिए, आपकी बुद्धि बड़ी पवित्र होना चाहिए। आपकी बुद्धि पवित्र और सूक्ष्म कब बनेगी? आप सेवा करो, आप गुरु की सेवा करो, साधु महात्माओं की सेवा करो, आप अपने माता पिता की सेवा करो, आपके आसपास जो लोग हैं उसकी भी सेवा करो, जहां कोई स्वार्थ नहीं है लेकिन हमारे अंदर मदद का भाव है, सहयोग का भाव है। और यहां पर भी सबसे पहले भागवत के प्रारंभ में ही प्रणाम की साधना बताए, प्रणाम करने की साधना। सच्चिदानंद रूपाय विश्वोत्पत्त्यादि हेतवे तापत्रय विनाशाय श्रीकृष्णाय वयं नुमो। यं प्रव्रजन्तमनुपेतमपेतकृत्यं द्वैपायनो विरह कातर आजुहाव पुत्रेति तन्मयतया तरवोभिनीदु तं सर्वभूतहृदय मुनिमानतोऽस्मि। नैमिषे सुतमासीनम् मभिवाद्य महामतिं कथामृतरसास्वाद कुशलः शौनको ब्रवीत्। सच्चिदानंद रूपाय। साधना का पहला जो सूत्र है, भगवान ने कहा था ना, तद्विद्धि परिप्रश्नेन सेवया।
भगवान ने पहला पहला जो सूत्र आपको पकड़वा दिया था, प्रणाम, प्रणिपात, सेवा और परिप्रश्न। श्रीमद् भागवत में पहला जो भगवान ने सूत्र दिया है प्रणिपात वाला, वो प्रणिपात वाला सूत्र आपको दे दिया। श्री कृष्णाय वयम नुमः। आप भगवान श्री कृष्ण को प्रणाम करो, नमो नमः। बोलो बोलो नमो नमः। आप निठल्ले यूं ऐसे बैठे, ऐसे यूं बैठे मत रहना। जब मैं नमो नमः बोलूं तो आप खुद ही नमस्कार करो ना। मैंने बोला नमो नमः, आपने सुना, आपको क्या मिला? कुछ नहीं मिला। जब मैंने बोला नमो नमः और आपने भी हाथ जोड़ के बोला नमो नमः, आपकी साधना हो गई। सुनने की अपेक्षा करना श्रेष्ठ है। मैंने आपको बोला अपने माता पिता को प्रणाम करो और आपने सुना और यूं ऐसे बैठे रहे तो आपकी साधना नहीं हुई। आपकी साधना बनेगी, आप सुनने के बाद करना शुरू कर दो। हमारे जीवन में एक जानकारी होती है, दूसरी मान्यता और तीसरी अनुभूति। जानकारी माने इंफॉर्मेशन, जानकारी माने सूचना। आप जो सुनते हैं उससे एक जानकारी मिल जाती है। आप जितना ज्यादा बुद्धिमान होगे उतना आप जानकार बनोगे। आप बहुत ज्यादा बुद्धिमान हैं, आपकी मेमोरी बहुत अच्छी है, ज्यादा जीबी की है मान लो। आप क्या करते हो, मोबाइल में मेमोरी डाल देते हो ना, वो दो जीबी की है, चार जीबी की है, आठ जीबी की है, सोलह जीबी की है। आपकी बहुत लंबी जीबी की मोबाइल मोबाइल में मेमोरी है तो आपकी वो स्टोर ज्यादा कर देगी। वो बहुत ज्यादा जीबी की है तो जानकारी है ये बहुत। जितना ज्यादा बुद्धिमान होगे उतना ज्यादा आप जानकार होगे। लेकिन आपकी जो जानकारी है वो मान्यता में बदलनी चाहिए। अरे जानकारी के लिए आदमी को आस्थावान होना चाहिए, जानकारी के लिए आदमी को श्रद्धावान होना चाहिए। आदमी यदि बुद्धिमान है तो जानकार बनेगा और आस्थावान होगा तो मानकार बनेगा, वो मानेगा। मानना आस्थाजन्य है।
आपको मैंने कहा भगवान को नमस्कार करो, आपने सुन लिया, वो जानकारी हो गई आपको, लेकिन आपने सचमुच हाथ जोड़ा तो आपने मान लिया। नमो नमः, नमो नमः, नमो नमः, नमो नमः। यहां सबसे पहले नारायण भगवान श्री कृष्ण को नमस्कार किया है। श्री कृष्णाय वयम नमः। आप भगवान को नमस्कार कर रहे हो, लेकिन मालूम भी तो होना चाहिए भगवान क्या है, भगवान कैसे हैं, पता है क्या? आप भगवान को नमस्कार कर रहे हैं, लेकिन आपको पता होना चाहिए भगवान क्या है, भगवान क्या है। अज्ञात से प्रेम या समर्पण संभव नहीं है। कोई चीज आपको पता ही नहीं है तो आप प्रेम कैसे करोगे? अच्छा, आपके जीवन में ऐसा कोई व्यक्ति, ऐसी कोई वस्तु है क्या जिसको आप जानते ही नहीं है लेकिन आप प्रेम करते हैं? नहीं है, संभव ही नहीं है। आप जिसको जानते ही नहीं उससे प्रेम कैसे करोगे? आपके लिए अज्ञात वस्तु है, वहां प्रेमोद्भव संभव ही नहीं है। इसलिए पहले ज्ञान होना जरूरी है। आपने देखा, ज्ञान हुआ और उसके बाद प्रेम में बदल गया, वो ज्ञान प्रेम में बदल गया। आपने सुना और सुनने के बाद वो सुनना प्रेम में बदल गया, प्रेम में बदल गया। आपने खाया, स्वाद बहुत अच्छा लगा और उस स्वाद के प्रति आपके मन में प्रेम पैदा हो गया। ऐसा कैसे संभव है? आपने कभी चखा ही नहीं और उस वस्तु के प्रति आपका प्रेम हो जाए, ये संभव नहीं है। इसलिए नारायण प्रेम बहुत जरूरी है। आप भगवान से प्रेम करना चाहते हो तो भगवान का ज्ञान जरूरी है और ज्ञान के लिए सुनना जरूरी है। सुनने से ज्ञान और ज्ञान से प्रेम। व्यास जी महाराज भगवान को प्रणाम करने के पहले आपको बता रहे हैं भगवान क्या है। सच्चिदानंद रूपाय विश्वोत्पत्त्यादि हेतवे तापत्रय विनाशाय श्री कृष्णाय वयम नमो। सीधे सभी लोग सीधे बैठ जाएं, साधु महात्मा सब लोग सीधे बैठ जाएं। लंबी गहरी श्वास ले, थोड़ा आंखें बंद कर ले सब लोग।
सब लोग सीधे बैठ जाए, आंखें बंद कर ले, भगवान को याद कर ले। लंबी गहरी श्वास जब आप लेते हैं तो आप अपने आप में आ जाते हैं। आप जब भी लंबी गहरी श्वास लेते हो तो आप अपने आप में आ जाते हो। आप तनाव में हैं, टेंशन में हैं, आप आंख बंद करो और लंबी गहरी श्वास ले लो। ये हमारा बहुत पुराना नारायण उपाय है। सुबह के सत्र में आप यही करते हैं, लंबी गहरी श्वास लेना, अपने आप में हो जाना। तीन मिनट का हम लोग ध्यान कर रहे हैं, लंबी गहरी श्वास ले। केवल आपको लंबी गहरी श्वास लेना है और अपनी श्वास को देखना है। पूर्ण विश्राम में हैं आप। शरीर को बिल्कुल ढीला छोड़ दीजिए। जैसे आप सोते हैं वैसे आप अपने शरीर को ढीला छोड़ दीजिए। सबसे पहले अपने शरीर को तनाव मुक्त कीजिए और लंबी गहरी श्वास, और अब लंबी श्वास के साथ भगवान को जोड़ दीजिए। ओम ह्रीं नमः शिवाय। बोलना नहीं है, मन ही मन। लंबी गहरी श्वास, ओम ह्रीं नमः शिवाय। आप श्वासों के साथ लंबी श्वास ले रहे हैं, ओम ह्रीं नमः शिवाय, और आप छोड़ रहे हैं, ओम ह्रीं नमः शिवाय। श्वास ले रहे हैं, ओम ह्रीं नमः शिवाय। एक तरीका है भगवान को याद करने का, बहुत बड़ा तरीका है ये। आंख बंद कर ले और लंबी गहरी श्वास के साथ भगवान के नाम को जोड़ दे।
ओम ह्रीं नमः शिवाय, ओम ह्रीं नमः शिवाय। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे।
हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे।
हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। आंखें बंद रखो तो ज्यादा आनंद आएगा।
हरे कृष्ण हरे कृष्ण
आंख बंद करके गाओ।
कृष्ण कृष्ण हरे हरे।
हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे राम हरे राम
हरि बोल।
राम राम हरे हरे।
हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे।
जय हो। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे।
हरे हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। आंख बंद रखे अपनी और भगवान का बहुत प्रेम से भजन करे।
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare,
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare.
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare,
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare.
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hari बोल। सब लोग आंखें बंद रहे और भगवान के भजन में डूब कर।
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare,
जय हो। Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare.
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare.
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hari बोल। Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare.
Hari बोल। Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare.
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare,
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare.
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare,
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hari Hari बोल।
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare.
Hare Ram Hare Ram Ram Hare Hare,
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare,
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare.
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare,
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare.
बोलिए सच्चिदानंद भगवान
भगवान की जय।
भागवत भगवान की, वृंदावन धाम की जय।
जय हो जय हो श्री राधे।
जय श्री राधे। सच्चिदानंद रूपाय विश्वोत्पत्त्यादिहेतवे तापत्रय विनाशाय श्रीकृष्णाय वयं नमः। नैमिष्ये सुतमासीन मभिवाद्य महामतिं कथामृतरसास्वाद कौशलः शौनको ब्रवीत्।
व्यास जी महाराज जी ने भगवान को प्रणाम किया और प्रणाम के पहले नारायण आपको बताया भगवान का स्वरूप क्या है। सच्चिदानंद रूपाय। यहां सबसे पहले भगवान के लिए शब्द का प्रयोग किया है सत। सत्यम ज्ञानमनंतम ब्रह्म स्वयं ज्योति सनातनम। हमारे शास्त्रों ने सबसे पहले भगवान के लिए शब्द का प्रयोग किया है, वो सत है, है ना। सत, सत माने जो कभी नहीं मिटने वाला है। ये भगवान का पहला परिचय सत शब्द के द्वारा दिया गया है। और ये शब्द जितना हमारे परिचय का है उतना दुनिया में कोई शब्द परिचय का नहीं है। हमारे अनुभव में आने वाली जो भी चीजें दिखाई देती हैं वो सत नहीं, वो असत है, वो शाश्वत नहीं है, वो अनित्य है। आपको जो भी चीजें दिखाई देती हैं, अनुभव में आती हैं, वो सब बदलने वाली हैं, वो मिटने वाली चीजें हैं। बहुत सारी चीजें ऐसी जो सुबह की है वो शाम तक नहीं रहती हैं। हाँ, आप सुन रहे हैं ना? ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो सुबह की है वो शाम को नहीं रहती, और जो शाम को है वो सुबह की नहीं रहती। हमारे आचार्य श्री निर्मल निर्वाण पीठाधीश्वर जी महाराज जी का पदार्पण हो रहा है। आपने सुबह कोई चीज देखी, आपने मानो भोजन बनाया सुबह, और वो सुबह की बहुत सारी चीजें शाम तक नहीं रह पाती हैं, वो सड़ जाती हैं, खराब हो जाती हैं। आप सुबह चाय बनाते हो तो उसको शाम को नहीं पी सकते हो, गया चाय एकदम ठंडी होने के बाद फिर आपका मूड नहीं होता है पीने का, वो गर्म करके पियोगे क्या? वो बहुत मजबूरी में है। सुबह आपका फूल खिला, शाम तक मुरझा गया हो। दुनिया की चीजों का जो अनुभव है नारायण, वो नश्वरता का अनुभव है। ये दुनिया हमारे लिए परिचित है नश्वर के रूप में, नश्वर के रूप में। और ये जो शरीर है कितना नश्वर है। आप बच्चे थे, बच्चे और भी थोड़ा आगे जाओ, आओ और पीछे जाओ, थोड़ा और पीछे जाओ, मां के पेट में हम लोग थे। अच्छा, और पीछे चले जाओ, आप मां के पेट में भी नहीं थे नारायण, आप आ, आ, कहां थे? अरे और सूक्ष्म, वो बहुत सूक्ष्म अणु के रूप में, वीर्य में, पिता के वीर्य में, मां के रज में, और वो बहुत सूक्ष्म थे। फिर एक जगह पर आए, कितने छोटे थे, उसको मशीन के द्वारा ही जाना जा सकता है, अन्यथा नहीं। हाँ, उसमें बदलाव आ गया और बदलते बदलते ये शरीर बदला बना। और ये शरीर भी बदलने का दूसरा नाम है नारायण, बदलते बदलते बना। बोलिए सच्चिदानंद भगवान की हमारे गुरुदेव निर्मल पीठाधीश्वर जी महाराज का पदार्पण हुआ।
जय हो।
आपको आशीर्वाद देने के लिए हम तो आरंभ में बुलाना चाहते थे, लेकिन आरंभ का हमको ही पता नहीं था कि वो आरंभ कब होगा। तो हमने सोचा कि महाराजा श्री को सब लोग स्वागत करो, उठो खड़े होके ताली बजाते हुए गुरुदेव के पावन चरणों में नमस् नमन। सब लोग नमस्कार कर रहे हैं। नमो नमः बोलो, नमो नमः, नमो नमः। शीर झुका करके प्रणाम करो, नमो नमः, नमो नमः। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
नमस्कार करके बैठ जाए, सब लोग नमस्कार करके बैठ जाए, आचार्य श्री आपको आशीर्वाद देंगे। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे,
हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे।
हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे।
हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे।
सब लोग ताली बजाइए। हरे राम हरे राम राम Ram Hare Hare.
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare.
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare.
Hari Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
जय हो। Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare.
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare.
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hari Bol.
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare.
Hare हरे कृष्णा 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 हरे हरे,
हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
बोलिए सच्चिदानंद भगवान।
भगवान की जय।
जय जय श्री राधे।
श्री राधे।
श्री पंचायती अखाड़ा महानिर्वाणी आचार्य भगवत पूज्यपाद गुरुवर निर्वाण पीठाधीश्वर जी महाराज का आगमन हमारे लिए बहुत ही सौभाग्यपूर्ण। आप सब लोग दर्शन कर रहे हैं। पुनः एक बार प्रणाम करते हुए <clears throat> मैं महाराजा श्री के पावन चरणों में नमन करूंगा, प्रार्थना करूंगा कि आप आशीर्वाद दे। ये शेष विषय जो है हम लोग कल करेंगे। मैं अभी आप लोगों से निवेदन कर रहा था, श्रीमद् भागवत के इस पावन महात्म्य के प्रसंग का पहला जो शब्द है वो सत है। सच्चिदानंद रूपाय विश्वोत्पत्त्यादि हेतवे तापत्रय विनाशाय श्री कृष्णाय वयं नुमः। आपको परमात्मा से प्रेम करना है तो परिचय देना बहुत जरूरी है, <clears throat> क्योंकि बिना परिचय प्रेम संभव नहीं है, अज्ञात से प्रेम संभव नहीं है। और उस तत्व को ज्ञात करने के लिए आपको परिचय दे रहे हैं। वो कैसे परमात्मा है? बोले सत्य, वो चित्त है, वो आनंद है, वो संपूर्ण दुनिया का रचयिता है। और उस परमात्मा का होना हमारे जीवन में दृष्ट प्रयोजन आपको मिलेगा क्या, उसको याद करने पर बता दिया तापत्रय विनाशाय। हमारे जीवन में जो भी तापत्रय, ये दृष्ट प्रयोजन है, अदृष्ट प्रयोजन नहीं है। पापत्रय बोलते तो अदृष्ट प्रयोजन था। हमारे जीवन में पाप कितने हैं, हमने आज तक कितने पाप किए इसका हमें पता नहीं है, अदृष्ट है वो। और वो मिट भी जाते तो हमको मालूम नहीं पड़ता, क्योंकि हमारे दर्शन शास्त्र का एक बहुत सुंदर नियम है, अभाव बुद्धे है प्रतियोगी ज्ञानम कारणम। अभाव के ज्ञान के लिए प्रतियोगी का ज्ञान कारण है। प्रतियोगी का ज्ञान यदि नहीं होता हो तो आपको अभाव का भी ज्ञान नहीं होगा।
आपको मालूम हो कि इतने पाप हमारे जीवन में हैं तो उसका मिटना आपको मालूम पड़ेगा, ये इतना पाप हमारा मिट गया भगवान के नामस्मरण से। लेकिन पाप का पता नहीं क्योंकि अदृष्ट है वो। हमें पाप का पता नहीं होता, लेकिन पाप से पैदा होने वाला जो दुख है वो हमको मालूम होता है। उसकी मात्रा भी, उसकी तीव्रता भी हमको मालूम पड़ती है। तापत्रय, ताप मने संताप, मने तनावग्रस्तता, दारिद्र्य, दुख, अशांति, अनेकों रोगों से मिलने वाला जो दुख है, ये हमारा दृष्टि का विषय है, हमारे अनुभूति का विषय है। और इसका मिटना भी जो है ना, वो हमारे अनुभूति का विषय है। ये दृष्ट प्रयोजन है। तापत्रय विनाशाय। हम भगवान को याद करेंगे तो ये हमारी सारी चीजें मिट जाएगी। ऐसे भगवान श्री कृष्ण, अब आपको मालूम पड़ गया होगा कि वो सत्य हैं, वो चित्त आनंद हैं, दुनिया को बनाने वाले हैं। और उसको याद करने के बाद वो हमारे जीवन के सारे पाप, सारे संताप और हमारा अज्ञान भी वो हरण कर लेंगे। ऐसे भगवान के प्रति हम समर्पित हो जाते हैं। श्री कृष्णाय वयम नमः। बड़ा सुंदर ये श्लोक है। दूसरे श्लोक में शुकदेव जी महाराज जी को नमन किया है। शुकदेव जी महाराज जी माँ के पेट में बारह वर्ष तक रहे। आपने ऐसा सुना? लेकिन महात्माओं ने एक बड़ी गंभीर बात कही, बारह वर्ष तक वो अपने माँ के साथ रहे और बारह वर्ष की उम्र में उनको वैराग्य हो गया। वास्तविक सुख का जो जन्म है ना, वो वैराग्य का जन्म है। आदि गुरु शंकराचार्य जी महाराज को आठ वर्ष में वैराग्य हो, ध्रुव को पांच वर्ष में वैराग्य हो गया, नारद को पांच वर्ष में वैराग्य हो गया। और वही जन्म है, वैराग्य का जन्म, सुख का जन्म है। बारह वर्ष की उम्र में वैराग्य हुआ और चल पड़े, परिव्राजक बन गए हो। यम प्रव्रजंतमनुपेतमपेत कृत्यम द्वैपायनो विरह कातर आजुहाव पुत्रीति तन्मयतया तरवोभिनीदु तम सर्वभूतहृदय मुनिमानतोस्मि। वैराग्य उत्पन्न हुआ, परिव्राजक बने, परितः अच्छे प्रकार से माता पिता को छोड़ दिया उन्होंने, पीछे मुड़ के भी नहीं देख रहे थे। व्यास जी महाराज वो पीछे पीछे आ रहे थे, बेटा बेटा, लेकिन उसका जवाब भी उन्होंने दिया, परितः त्यक्त्वा रुदंतम त्यक्त्वा व्रजति परिव्राज।
वो परिव्राजक बने, वो सन्यासी बने नारायण, और वो आत्मरूप हर जगह पर तम सर्वभूत हृदय, वो भगवान के साथ वो एक रूपता का अनुभव करते थे। कण कण में, सभी भूतों में भगवान की वो अनुभूति करते थे। और इसीलिए भगवान ने ही तरवो अभिनैदु, वो भगवत रूप जो तरु थे उन्होंने जवाब दिया। क्या जवाब दिया? यहाँ बहुत सारे जवाब हैं, आपको हम कल सुना देंगे। एक जवाब ये सामान्य जवाब था। उन तरवों ने कहा कि भैया हमारे लाखों लाखों पुत्र होते हैं और वो सारे पुत्र मने फल है, फल, परोपकाराय फलंति वृक्षाः, लेकिन हम कभी अपने पुत्रों के लिए शोक नहीं करते और हम अपने पास उनको रखने की कोशिश नहीं करते हैं। लेकिन तुम ऐसा क्यों कर रहे हो? लौट जाओ। अनेकों प्रकार से भगवान ने भी तरवो तरु रूप में ओम तत्सदिति निर्देशो, या तत् स्वरूप या तत् शब्द का अर्थ भी परमात्मा है। पुत्रीति तन्मयतया, तन्मय तया मने, तन मने परमात्मा का रूप होने के कारण उन वृक्षों ने उत्तर दिया परमात्मा के रूप में, या उन वृक्षों ने उत्तर दिया भगवान के तरफ से, मैंने तो बोला था मेरी माया इसको नहीं व्यापेगी और तुम स्वयं ही पिता बनकर ये माया बनके क्यों व्याप रहे हो, आप लौट जाओ। तरवो अभिनयदु। ऐसे परम वैराग्य संपन्न शुकदेव जी महाराज के पावन चरणों में हम नमस्कार करते हैं। नमो नमः, नमो नमः, नमो नमः, नमो नमः।
नमो नमः, नमो नमः।
इसी प्रकार हम अपने पूज्य आचार्य श्री के चरणों में भी हम नमस्कार करते हैं और प्रार्थना करते हैं कि प्रभु आप हमें ज्ञान का उपदेश करो। अभी अभी हम लोग भगवान की उस उक्ति पर विचार कर रहे थे, तद्विद्धि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया उपदेक्षन्ति ते ज्ञानम ज्ञानिनस्तत्वदर्शिनः। आचार्य श्री के हमने कोई सेवा नहीं की है, लेकिन हम ज्ञान पाना चाहते हैं तो ज्ञान का उपाय है प्रणिपात। आप प्रणाम करके प्रार्थना करोगे, प्रश्न करोगे तो ये दयावान गुरु हैं, बिना सेवा ही आपके ऊपर करुणापूर्वक ज्ञान की वर्षा करेंगे। आप पुनः हम पूज्य भगवान के पावन चरणों में प्रणाम करते हैं, आप हमें ज्ञान का उपदेश करो। नमो नमः, नमो नमः, नमो नमः। बोलिए सच्चिदानंद भगवान की, भागवत भगवान की, वृंदावन धाम की, Prayagraj भगवान की, हर हर महादेव।
रावेष्टितं सुन्दरम् रासक्रीडन तत्परं हरिहर ब्रह्मादिभिर्भावितम्। वन्दे केशवानन्दसूनुमनघं विश्वेश्वरं मोहनम्। गोपीनां नयनोत्पलार्चिततनुं रामानुजं भजे। ब्रह्मानन्द सहोदरी श्रुतिमयी ब्रह्मानन्द सहोदरी श्रुतिमयी सद्वल्लरी पावनी पीयूषाम्बुधिमन्थनोद्भवरसा मुल्लासनी माधवी। श्रीमद्भागवताख्यधाम वसति रासेश्वर प्रेयसी पंचाध्याय लसत्तनुर्विजयते रासेश्वरी राधिका।
यस्य स्मरणमात्रेण ज्ञानमुत्पद्यते स्वयं सदैव सर्वसम्पत्तिः तस्मै श्री गुरुवे नमः। ॐ सहनो यशः सहनो ब्रह्मवर्चसं मां शान्ति शान्ति। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेव।
श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेव।
राम कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेव।
राम कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेव।
हे नाथ नारायण वासुदेव।